जय महाकाल नमस्कार दोस्तों मेरा यूटूब चैनल आलमिक्स ग्यान सारम आपका स्वागत है दोस्तों आसर करता हूँ आप सबी लोग अच्छे होंगे आपके घर परिवार में हमेशा खुशी मंगल बनी रहे दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं एक अदभुत त के दोस्तों जो आजका विधान है इस विधान पो आपके पास मैं को परिषाणी है को हूँ आपके उपणंवर्फी तंठ्र मंतर कर रहा हो आपका सत्रू है जो अती से अंत भो गया है मतला आपके पास आपको जीने और मरने के चैंटात में झोड़ दिया है आप ने बहुत बार कान प्रयोंग किया। या कोई अन्य तांत्री को दिखा लेकिन आपको घर का इस्तिति नहीं सुधरा। बल्कि आपके घर में जितने विट्वून का एकक बैकति मिर्तिय हो रहा हो। इस तरह से कगार आपको मिर्तु के द्वार पर ही खड़ा करके रख दिया गया हो और आपके घर को छितिर बितिर कर दिया है आस्त बेस्त कर दिया है आपको जीना और मरना एक समान चल रहा हो तब अती हो गया हो तब जाके इस प्रयोग को करना है आपको बदले के भावना से या पैसे के लालच में इस प्रयोग को नहीं करना दोस्तों इसको मैं जनहित अजन का ल्यान को देशे से बता रहा हूँ क्योंकि आपके वाद कोई उपयोग ना हो आपके सत्रू जिस तब मैंने बताया उसी तब प्रसानी कर रहा हो तो यहाँ आपके लिए बहुत ही उपयोगी साधना और मंत्र है दोस्तों यह जो मारन विधान है यह डहाईया अडहिया मंत्र है ग्रामिड मंत्र है जो तिक्छड काम करता है तूरंत कारे करता है दोस्तो इस मंत्र को स्वेम सिध मंत्र है लेकिन इसके विधान को पूरा करना है मारण चलाना मारविध्या चलाना हर किसी के बात में नहीं है इसके सही विध्य विधान जो जनकार बेकते हों चुपा देते हैं किसे को इसके जनकारी नहीं देते हैं मैं आज आप लोग को जै इसके जनकरी दूँगा और जनहित जनकल्यान को विद्धे से जनकरी बताऊंगा आप रहने के मानण विद्ध्या है इसको एक बार नहीं सौ बार नहीं हजार बार सोच समझ लेने के बाद में इस मंतर को प्रियोख करेंगे दोधरी दलवार है सामने वाले का जान जाएगा या फिर आपका जान जाएगा इसलिए इसको सोच विचार करके और इस विडियो को पूरा देखिए थोड़ा सी भी बात को आप इसकिप नहीं किजेगा नहीं तो यह घातक हो सकता है दोस्तों आपके पर कोई रास्ता नहीं तो ही इसको प्योग को इस मंतर का प्रियोग करेंगे अब यहाँ साधना या विधी मंतर बताने से पहले आप लोग को बाराम बार निविदन करता हूँ कि आप यहाँ परियोग करने से पहले सबसे पहले वीडियो का अच्छी तरह से देख लीजेगा समझ लीजेगा और सुन लीजेगा मारवड़ी चलाने से पहले आपके पास में एक जानकार बेकती होना अतियावस्यक है आपको रक्षा मंतर सुरक्षा घेरा सिध्ध हुआ हो वहाँ आपके पास में जागरित आवस्ता में हो या अतियावस्यक है साथी साथ मंतर को चलाया कैसे जाता है मंतर यदि वापास आता है कोई सकती भेजते हैं तो वापास आता है उसको रोकते कैसे हैं इसके सबसे पहले आपको ज्ञान होना चाहिए, यदि ना हो तो आप मेरे चर्में अन्य वीडियों उसको देख लीजेगा, मैंने इसके बारे में पहले जन करी दिया है, वह उसके बाद में कर सकते हैं। साथ ही साथ, इनको जन ही जन का ल्यान की उदेशे से, आपके पास कोई रास्ता ना हो तब इसको प्रयोक करना है। अब चलो बात करते इसका प्रियोक कैसे करना है सबसे पहले इसको सिद करना पड़ता है एक दिन, यहां एक दिन का सिद्धी है किसी भी आमावशक दिन या फिर सनिवार रात्री को इस पर कियोक कर लिना है आपको सिद्ध करने समय में कुछ समागीरी का आउसकता पड़ेगा नारियल अगरबत्ती, बंगला पान, लौंग लाची, पांच पर करके मिठाई बतासा, नेबू, सिंदूर या फिर बंदन, सराब और एक काला मुर्गी यह समागीरी आपको पहली कठा कर लेना है आपको जिस दिन या सिद्ध करना है उज दिन, सम्सान घाट में आपको Осब करना है अने जगए में इसको सिद्ध नहीं कर सकते आपको एक दिन पूर्वही सम्सान घाट को निमंतर देना है क्या मैं अमुक कारे करना आ रहा हूँ、 आप कामें शिध्ध दिजिए हेश समसान के देवी आपको मेरे बारवमाम प्रणाम है साथ ही साथ आपको अपने कुल देविता इस्ट देविता और ग्राम देविता का सुम्रण करना अवस्यक है अगले दिन सारत समागरी ले करके आपको जाना है काले कलर का वस्तारन करके या फिर बिना वस्ता के लेकिन काले कलर के कपड़े में आपको आसन लगाना है दक्षिन देसे कर मुख करके सबसे पहले पानी से चाउका लगाना है उसके बाद में उसके उपर में थोड़ा से चाउल रखना है सफेज चाउल उसके उपर में आटे का चौमुखा दीपक जला रहा है उसके बाद में आपको पांच अगरबत्ती जलाना है और अगरबत्ती जलाते हुए गडेश, गुर्देव, माता सहस्वती इनकर पूजन ध्यान करना है वाहन करना है इनको सभी को भोग देना है फोल भी अर्पित कर सकते हैं उसके बाद में रक्षा मंत्र, सरीर बंधन और रिंगन घेना कर लेना है उसके बाद में आके पुनह आपको बैठ जाना है और समसान काली, महा काली के उसके नाम से आपको पूजन करना है एक नारिया रख देना है बंगला, पत्त, लउग, रची उनको रख देना है उसके बाद में आपको थोड़ा से जल लेना है और उस जगह में अर्पित करना है समसान काली को, समसान घाट के दिवी को प्राथना करना है कि हेमा समसान काली, मैं यह जो कारे कर रहा हूँ इसके लिए मुझे धाई गज, धाई बित्त, धाई हाथ बोल सकते हैं आप, या फिर साढ़े तिन हाथ जमीन मुझे दीजे, ताकि मैं जमीन तो आपको उधार मंगना है और मैं महाँ पर कारे कर सकते हूँ इस तरह आपको बोलना है बोलने के बाद में आपको महाकाली के पुजन करना है और जो मैं आगे आपको मंत्र बताने जा रहा हूँ उस मंत्र को आपको पांच माला पढ़ना है यदि आप माला को प्योग कर रहे हो तो नर्मुंडी माला काला हकीक रुद्राक्ष इन माला को प्योग कर सकते हैं नागे दि माला ना हो तो आप लगभग दो से धाई घंटा मंत्र पढ़े आपको पढ़ते हैं पढ़ लेना है जब पूर रहा हो तो निबू में सिंदूर लगा कर उनको बली दे दे और उसके बाद में प्राथना करें कि मेरे कार्य पूर्ण हुआ या नहीं हो है माताकाली मेरा अरजबिन्दी स्विकार कीजिए मैं जन ही जन के लियान को देशे से और जब मेरे जान के उपर में किसी के जान के उपर में अगर तभी में प्रयोख करूँगा ऐसा आपको बोलना है उसके बाद में चावल वहाँ थोड़ रखना है उसके बाद मुर्गी का पैर आपको धोना है और उसके बाद में थोड़ा सा बंदल लगा देना है उसके सिर म तब उनका बली दे दीजेगा, बली देने के बाद वही पर आपको दफन कर देना है और साथ समागी को जोड़े देना है, आपको चले आना है, यहाँ प्रकर्वाप का शिध्धी का है, जब आपको प्रयोग करना है तो इसका विधान, जब कोई सत्रु अतिताई कर रहा हो, उनका नाम उनका गोत्र और उनका तस्वीर आपके पास मैं होना उस्षख है जब आपको प्रयोग करना है तब आपको एक काले रंग का एक हंडी लेना है और उनका ढकान भी होना चाहिए और उन सत्रू को जिनको आप मारविदे चलाना चाहते हैं उनका नाम तस्वीर होना चाहिए अब आप कुछ दिन कैसे करना है उस दिन आपको किसी समसान घाट में एक आंध जगा में चले जाएं समसान घाट सबसे उत्तम होगा के जाने के बाद में जैसे आपने पूजन के लिए गड़ेश गूरुषश जश्वत्टी और रख्छ्य एतक्त पूजन करने हैं आपको कार दे रहा है आपको सबसाब भी आपको हंडी में चारों दिशा में त्रिसूल इंकित कर देना है त्रिसूल छप देना है उसके बाद मुर्ण को बगल में रख देना है और एक पुतली तयार करना है पुतली जो बनाएंगे आठे का पुतली होगा आठे की पुतली बनाना है उनके सीने में उस सत्रू का नाम लिखना है और उसको वहाँ पे खड़ा कर देना है आपके सामने में खड़ा करने के बाद में एक निबो और कार देना है उनके प्राप्रतिष्ठित के लिए कि वह अमुग बेक्ती का और वहाँ पे उनका तस्वी है जिनको मारविदर चलाने वाला हूं हे मरही माताब हे समसान काली आप मेरे कार्य को पूर्ण करो मेरे को कार्य में सिध्य दो इस शत्रुप मेरी को विनास करो ऐसा आपको बोलना है और बोलने के बाद में वहाप उनको तस्वीश रख देना है अब उस वहाँ पे आपको समसान घार के लकडी से 21 कील बनाना है कौन से लकडी 8 की लखडी से जिसमेह मुर्दे को ढोकर के लेजाते हैं उनको र'Tक करके उसीका 21 कील बनाना है ओर एक किसल को पकड़ करके आपको एक मंत्र पड़ना है और उस कुत्ली में मारना है सीनिय त Bennett इस तरह 20 कि महां पर गार देंगे का गारने के बाद में उसके सीर में कपूर डाल देंगे और उनको जला देंगे जलाने बाद उसको पुतलिक उठा करके आपको मठकी में